नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि ब्लैक सी में तैनात मिसाइल क्रूजर जिसे रूस का गौरव कहा जाता था, उसे यूक्रेन ने अपनी दो नेपच्यून मिसाइलों को मारकर इस युद्धपोत को डुबा दिया है। हालाँकि रूस का मानना है कि इस क्रूजर में किसी वजह से आग लग गई थी, जिस वजह से ये moskva क्रूजर डूब गया। वहीं आपको बता दूँ कि 40 सालों बाद किसी नौसैनिक जहाज में इतना बड़ा हादसा हुआ है। वहीं आपको बता दूँ कि moskva एंटी शिप और एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइलों के साथ साथ टॉर्पीडो नौसैनिक बंदूकों और न्यूक्लियर मिसाइलों से लैस था और इस moskva शिप में सभी तरह के एंटी मिसाइल सिस्टम भी मौजूद थे। हालाँकि आप इसकी ताकत का अंदाजा कुछ ऐसे लगा सकते हैं कि ये शिप अकेले ही इतना गोला बारूद लेकर अपने साथ चलता था कि इसके साथ किसी दूसरे प्रकार के सहायक शिप के चलने की जरूरत नहीं थी। हालाँकि moskva को डुबाना कोई बच्चों का खेल नहीं था, ये शिप पुराना जरूर था, लेकिन यूक्रेन जैसा देश सिर्फ और सिर्फ दो नेपच्यून मिसाइलों की मदद से डुबा देता है, ऐसा यूक्रेन का दावा है। वहीं कुछ आउटपुट्स का ये कहना है कि बिना अमेरिकी मदद के इस moskva शिप को डुबाना तो दूर, बल्कि उसकी लोकेशन भी यूक्रेन नहीं पता कर सकता था, क्योंकि यूक्रेन के पास सिर्फ और सिर्फ दो सैटेलाइटें थी। जाहिर सी बात है, अमेरिकी सैटेलाइटों ने ही यूक्रेन को moskva की लोकेशन प्रोवाइड की होगी। वहीं कुछ लोग यह भी सोच रहे होंगे कि इस शिप पर मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी लगे होंगे, तो इस सिस्टम ने इन मिसाइलों को रोका क्यों नहीं? तो आपको बता दूँ कि जैसा कि यूक्रेन का दावा है कि यूक्रेन ने पहले इस moskva शिप के नजदीक टर्की के द्वारा खरीदे हुए बैरक्तर टीबी टू ड्रोन को भेजकर इस शिप के रडार को कंफ्यूज किया, ताकि शिप के रडार का फोकस इन ड्रोन पर रहे। और इसी समय यूक्रेन की सेना ने अपनी दो नेपच्यून मिसाइलें भी इस शिप पर दाग दी, जिस वजह से moskva कंफ्यूज हो गया और नेपच्यून मिसाइलों ने इस शिप को हिट किया। और इन मिसाइलों के हिट होने से moskva में रखे गोला बारूद में आग लग गई और वो डूब गया। हालाँकि रूस का मानना है कि moskva आग लगने की वजह से दुर्घटनाग्रस्त हुआ था। फिलहाल शिप चाहे डूबी हो आग लगने से या फिर नेपच्यून मिसाइल के हिट होने से, नुकसान तो रशिया navy का हुआ है। और भारत ने इसी से बड़ा सबक लेते हुए भारत भी अपनी मिसाइलों का टेस्ट नौसैनिक जहाज पर कर रहा है। और सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि चीन भी इस युद्ध से सीख लेते हुए कई तरह के टेस्ट कंडक्ट कर रहा है। और युद्ध कहीं भी हो, सभी देश उस युद्ध से कुछ न कुछ सीखते हैं। और भारतीय navy और भारतीय एयरफोर्स ने भी एक navy के जहाज को brahmos मिसाइल से मारकर डुबा दिया है। दरअसल दोस्तों, इसी हफ्ते इंडियन एयरफोर्स ने sukhoi-30mki fighter jet से इंडियन navy के डीकमीशन जहाज पर brahmos मिसाइल से लाइव टेस्ट को कंडक्ट किया है। और इस परीक्षण में भारतीय navy ने एयरफोर्स का पूरा साथ दिया है। और आपको बता दूँ कि ये जो brahmos मिसाइल है, यह 3000 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से अपने दुश्मन को तबाह करती है। और इस टेस्ट में brahmos को एक ही लक्ष्य पर दो बार फायर किया गया, जिसमें पहला brahmos मिसाइल आईएनएस दिल्ली के द्वारा डीकमीशन जहाज पर दागी गई। और जैसा कि आप लोग तस्वीरों में देख पा रहे होंगे कि brahmos ने इस शिप का क्या हाल कर दिया है। और इतना ही नहीं, ये जो शिप में आप लोग होल देख रहे हैं, ये होल बिना वारहेड के दागा गया है, यानी कि brahmos को टेस्ट के समय इसमें किसी तरह का बारूद नहीं लगा था। सिर्फ मिसाइल की स्पीड ही इतनी तेज थी कि इस शिप में इतना ज्यादा नुकसान हुआ है। सोचो अगर brahmos में वारहेड लगा होता तो इस शिप का क्या हाल होता। और ठीक इस टेस्ट के बाद sukhoi-30mki विमान ने एयर लॉन्च brahmos मिसाइल से इसी पर हमला किया और मिसाइल के वारहेड से सीधा टकराने के बाद यह जहाज पूरी तरह से पानी में डूब गया। और ये दोनों टेस्ट भारतीय navy और भारतीय एयरफोर्स ने मिलकर किए हैं। और इस टेस्ट में भारतीय navy और एयरफोर्स को ये परखना था कि हमारी मिसाइलें किस हद तक किसी शिप को डुबाने में कारगर होंगी। और भारतीय फोर्सेस का यह टेस्ट सफल हुआ और यह भी साफ हो गया कि brahmos एक अचूक मिसाइल है जो बिल्कुल पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ हमला करती है, जिससे दुश्मन के बचने का कोई सवाल ही नहीं उठता है। अब आप लोगों का क्या कहना है brahmos मिसाइल के टेस्ट पर, कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर डिफेंस से जुड़ी खबरें मिलती रहती हैं। धन्यवाद।